हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारा हूं कि कैसे आप अपने Motorola age 30 pro android while phone में आप जो है high contrast text setting को आप enable कैसे कर सकते हैं यानि कि on कैसे कर सकते हैं ठीक है और आप इस high contrast setting को जो enable करने के बाद इस setting कैसे काम करेगी इसकी पूरी जानकादी मैं दूँगा इस वीडियो में तो चलिए आपर जो वीडियो को सबसे पहले तो आपको इस phone में setting page open करना है ठीक है और इसके बाद आपको नीचे की side में आना है यहाँ पर आपको accessibility का option मिलेगा accessibility पर सेलेक्ट करना है ठीक है अब आपको accessibility के इस page में सबसे नीचे आना है और यहाँ पर आपको high contrast text का option मिल जागा ठीक है इसके सामने एक button दे रखा इसको आपको सेलेक्ट करना थो यह setting आपकी इनेवल हो जाती है ठीक है अभी setting इनेवल होने के बाद इस setting काम कैसे करेगी यह मैं आयपको समझा देता हूं ठीक है अभी मैं setting को off कर दिया इससे enable करके आपको on करके दिखाऊंगा अभी ठीक है इसने पहले मां थोड़ा सा फीका है आप देख सकते है ठीक है इनका पूरे मुवाइल सिस्टम में जो है काफी जगे पर आपके जो फोंट होते हैं जो टेक्स होते हैं उनके कलर जो है हलके होते हैं तो जैसी आप जो इस हाई कंट्रास टेक सेटिंग को आउन करेंगे तो इनका कलर देखे कितना ज़्यादा डार्क हो चुका है यह आप देख सकते हैं तो यह सेटिंग जो आपके पूरे मोवाइल सिस्टम पर अप्लाई हो जाता है अगर आप इस सेटिंग को इ से सेलेक्ट करना है अब यहाँ पर आपको जो है सेटिंग का नेम यहाँ पर टाइप कर देना और ध्यान रखे स्पैलिंग मिस्टेक नहीं होनी चीए तो आपको नीचे यह हाई कंट्रास टेक्स्ट का ओप्शन नजर आ जाएगा ठीक है इससे सेलेक्ट कर लेंगे तो इस से आप जो है इस सेटिंग में डिरेक्ट पहुंच जाएंगे और इस सेटिंग को हाईलाइट करता आपका फोन तो यह मैंने आपको शॉर्टकट तरीका बता है इस सेटिंग को ढूंडने का